नमस्कार आप देख रहें न्यूज 24 फर्ष्ट एक्सप्रेस और आपके साथ मैं हूँ गम्तासी तो चलिए सुरुआत करते हैं आज की कुछ खास बड़ी खब्रों से ठीवर खेडा में वितो बित्रड केंद्र डीमर खेडा के अंत्रगत आने वाली ग्राम पॉडी कला वी में टेड माहाउस से तीन ट्रांस्पॉर्माद चले पड़े हुए हैं पूरा गाउं अदेरे में रहने के लिए मजबूर है दो दिन पहले विश्पे हिंदू परिशद बजरंग दल प्रिकंड अध्यक्ष पंकस दिवारी के नेत्रवत में ग्रामड़ों ने एश्टियम नदीमा शीरी के नाम प्रभारी तहसिलदार को ग्यापन सोपा था जिसमें प्रभारी तहसिंदार के द्वारा अस्वाशन मिला था कि दो दिनों के अंदर ट्रांसपॉर्मर बदल दिया जाएगा लेकिन दो दिनों तक कोई भी ट्रांसपॉर्मर नहीं बदलेंगे जिसके कारण ग्राम पंचायत पोड़ी कलावी का आम जंता आक्रोशित हो शरत पांडे, संजय पांडे, गपप्पु पांडे, एडवॉकेट, जैप्रिकास, सुकला, ब्रंदावन पटेल, लाला पटेल, रोहित, नाई, विद्रास, पटेल, ग्राम पंचायत, पोड़ी एवं सिमरिया के समस्त ग्रामिड उपस्तित रहें ग्रामिडों का कहना है क कि अगर कल तक बिगड़े हो समस्त ट्रांस्पॉर्मर नहीं बदले गए तो इसका बड़ा प्रदर्शन होगा, जिसके जिम्मेदार अस्वासन प्रशाश्वन एवं दिनके लिए अधिकारी कर्मचारी होंगे, आम जनतानी बिजली बिभाग के अधिकारी कर्मचारीों के खिलाब जमकर नारेवास देगी, वक्तों गया एक छोटे से ब्रेक का, ब्रेक के बाद फिर से हाजर होंगे, ऐसी कुछ खास बड़ी खबरों के शाब, तब तक के लिए नमस्ता